हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, बाजार का दिग्गज स्टॉक, ठीक है, उन उसकी इंडस्ट्री का अकेला स्टॉक ये मार्केट में लिस्ट है, ठीक है, अकेली कंपनी है जो मार्केट में लिस्ट है, फिर भी डेली बेसिस पे क्या हो रहा है दोस्तों, इसमें गिरावट हमें देखने को मिल रही है। शेयर होल्डर काफ़ी ज़्यादा घबरा जाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को इस कंपनी की सबसे पहले फंडामेंटल कंडीशन दिखाने वाला हूं, ठीक है। साथ में दोस्तों कुछ टारगेट आए हैं इस कंपनी के ऊपर, वो भी आप लोगों को मैं दिखाने वाला हूं। तो चलिए फटाफट से जान लेते हैं किस प्रकार से ये कंपनी आगे हमें मोमेंटम करके देने वाली है, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक ही चीज़ मैं आप लोगों को बोलने वाला हूँ, अगर आपने चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे हम इसी प्रकार का धमाकेदार अपडेट आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो चलिए चलते हैं हम उस स्टॉक के ऊपर सबसे पहले फंडामेंटल कंडीशन जानने हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो, आपको ये कंपनी एनएसई और बीएसई दोनों पे लिस्टेड मिलेगी। कंपनी का मार्केट कैप है अस्सी हज़ार छः सौ सत्ताईस करोड़ का। पीई अर्निंग रेशियो देखेंगे तो छाछठ दशमलव छः का है। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय अगर आप देखेंगे तो दस परसेंट है। रिटर्न ऑन इक्विटी सोलह दशमलव उन्नीस परसेंट है। बुक वैल्यू चौहत्तर रुपये के आसपास है। उसके साथ ही बावन बिक का ही बावन बिक का लो, ये जो बावन बिक का लो है ना, ये भी करेंट में इसने लगाया है। फेस वैल्यू अगर आप देखेंगे दस रुपये पर शेयर के हिसाब से, ठीक है। कुछ डीएमए टेस्टिंग कर लेते हैं, 50 डीएमए लगा है और 200 डीएमए लगा है। 50 डीएमए वाला जो रो है वो येलो रो है, ठीक है, वो तो यहीं से ब्रेक हो चुका है, आप देख सकते हो। और जो दोस्तों 200 डीएमए वो यहाँ से ब्रेक हुआ है और अभी तक ये रिकवरी नहीं किया और स्टॉक देखिए नीचे जाने के मोड में ही हमें देखने को मिल रहा है। तो ये काफ़ी ज़्यादा डरा देता है दोस्तों रिटेल इन्वेस्टर को। अ, कुछ पॉजिटिव और कुछ नेगेटिव क्वालिटी अगर देखें तो बिल्कुल भी नहीं देखने को मिलती। साथ में क्वार्टरली रिजल्ट की अगर मैं बात करता हूँ तो आप देख सकते हो मार्च 2019 में कंपनी का कैसा परफॉर्मेंस था, करीबन उन्नीस सौ तिरासी करोड़ के आसपास की कंपनी ने सेल्स रेवेन्यू जनरेट किया था, ठीक है। 2019 जून में आप देख सकते हो दो हज़ार अड़सठ करोड़ के आसपास रेवेन्यू, सितंबर 19 में बाईस सौ छियानवे करोड़ के आसपास का रेवेन्यू, दिसंबर 19 में चौबीस सौ उन्यासी करोड़ के आसपास का रेवेन्यू। ऐसा अगर आप देखेंगे रेवेन्यू दोस्तों तो कंपनी ने बहुत जोरदार पेश किया है। दिसंबर क्वार्टर में आप देखेंगे अट्ठाईस सौ उन्यासी करोड़ का रेवेन्यू देखने को मिल रहा है, जो अभी तक का सबसे बेस्ट है। कंपनी का प्रॉफिट देखेंगे ना तो कंपनी का प्रॉफिट भी बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है, तीन सौ छियासी करोड़ का प्रॉफिट, ठीक है। इसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो और भी कुछ चीज़ें, जैसे सालाना तौर का अगर आप परफॉर्मेंस देखते हैं इस कंपनी का तो मार्च 2014 से आप कंपेयर कर सकते हो। मार्च 2014 में करीबन 1438 करोड़ का कंपनी ने रेवेन्यू निकाला था, ठीक है। वो रेवेन्यू अगर आप देखें तो मार्च 21 में पूरे साल भर में 9300 करोड़ के आसपास आ चुका है, ठीक है। लगभग पाँच से छः साल में कंपनी ने बहुत अच्छी तेजी दिखाई है। उसके साथ ही देखेंगे प्रॉफिट, तो प्रॉफिट भी देखिए दो सौ तिरानवे करोड़ का प्रॉफिट लगभग नौ सौ पचासी करोड़ के आसपास ट्रेड कर रहा है। ये चार डिजिट पे भी आ चुका है। इस प्रकार से प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। अगर हम इसका परसेंटेज बात देखें तो कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ है पाँच साल पहले इकतीस परसेंट था, लेकिन अभी मात्र आठ परसेंट देखने को मिल रहा है। कंपनी का जो प्रॉफिट ग्रोथ है पाँच साल पहले अट्ठाईस परसेंट की तेज़ी से दोस्तों रन कर रहा था, लेकिन अभी छत्तीस परसेंट की तेज़ी से रन कर रहा है। स्टॉक ने लास्ट एक साल में ग्यारह परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया है। पूरा मार्केट दोस्तों रिकवर कर चुका है लास्ट एक साल में, ठीक है, लेकिन इस स्टॉक में उतना कुछ मोमेंटम हमें नहीं देखने को मिला है। साथ में अगर हम देखते हैं कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो आप चेक कर सकते हो कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न। यहाँ पर देखिए प्रमोटर्स अच्छा खासा स्टेक लेके बैठे हुए हैं दोस्तों प्रमोटर्स, ठीक है। उसके साथ ही एफआईआई की अगर मैं बात करता हूँ, ये इन्होंने कंटिन्यूसली स्टेक बढ़ाना चालू किया था, लेकिन दिसंबर क्वार्टर में इन्होंने स्टेक कम कर दिया है। डीआईआई ने एक अच्छा खासा स्टेक यहाँ पर बढ़ाया है और पब्लिक के पास भी बहुत अच्छा खासा स्टेक लेके बैठा हुआ है। तो कंपनी की फंडामेंटल कंडीशन बहुत स्ट्रांग देखने को मिल जाती है दोस्तों, ठीक है। साथ में शेयर होल्डिंग पैटर्न भी बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन फिर भी दोस्तों स्टॉक को ऐसी कौन सी परेशानी आ चुकी है, ठीक है, कि इसमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रही है। क्वार्टर थर्ड का नंबर भी कंपनी ने बहुत ज़ोरदार शो किया, अभी तक का सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट किया। उसके साथ ही देखेंगे तो कंपनी के ऊपर हर ब्रोकरिंग फर्म बुलिश भी रहती है, तो भी स्टॉक डेली बेसिस पे हमें गिरते देखने को मिलता है। अगर हम आज भी देखेंगे तो आज भी तीन साढ़े तीन परसेंट स्टॉक गिरा है। आज का परफॉर्मेंस देखते हैं हम, तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों लगभग यहाँ पर तीन साढ़े तीन परसेंट स्टॉक गिर चुका है, आठ सौ पचपन रुपये के आसपास ये स्टॉक गिर चुका है, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो लास्ट पाँच दिन में ये स्टॉक दो सवा दो परसेंट गिरा है। लास्ट एक महीने में देखेंगे तो आठ साढ़े आठ परसेंट स्टॉक गिर चुका है। लास्ट छः महीने में देखेंगे तो सत्रह परसेंट ये स्टॉक गिर चुका है। लास्ट एक साल में बारह साढ़े बारह परसेंट ये स्टॉक गिर चुका है, ठीक है। लास्ट पाँच साल, खैर कंपनी को मार्केट में आए हुए पाँच साल नहीं हुए, आप देख सकते हो इस ऊंचाई से स्टॉक ने बहुत अच्छा रिटर्न दिया, लेकिन अभी भी ये स्टॉक सोलह सत्रह परसेंट नीचे ट्रेड कर रहा है दोस्तों, जहां से ये लिस्ट हुआ है। तो ये एक परेशानी का कारण बना हुआ है दोस्तों, और काफ़ी दिनों से दोस्तों इसके ऊपर काफ़ी बुलिश अपडेट भी आ रहे हैं दिग्गज ब्रोकरिंग फर्म के तरफ से, और अभी भी ऐसा कुछ आचे देखने को मिला है, तो चलिए वो भी हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फाइनेंशियल एक्सप्रेस की साइट के ऊपर लाए हैं, ठीक है। जो एनालिसिस हुआ है वो किसके ऊपर हुआ है, एसबीआई कार्ड, हम इसके रिलेटेड बाय कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, ठीक है। तो रेटिंग दिया गया है बाय का, ठीक है, विथ टारगेट भी दिया गया है, प्राइस दिया गया है बारह सौ अस्सी रुपये का। अब आप देख सकते हो अभी स्टॉक आठ सौ साढ़े आठ सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, ठीक है, और बारह सौ अस्सी रुपये का टारगेट दिया गया है। तो आप खुद ही अनुमान लगा सकते हो कि इसके ऊपर बड़ी बड़ी दिग्गज ब्रोकरिंग फर्म क्या है, बुलिश बैठी हुई है, फिर भी लेकिन दोस्तों ये स्टॉक में मोमेंटम नहीं आ रहा है। आप अगर देखेंगे तो ये जो टारगेट है दोस्तों ये एच एस बी सी ने प्रोवाइड किया। किसने? एच एस बी सी ने, ठीक है। अब ये ब्रोकरिंग फर्म ने तो टारगेट दे दिया है, हाँ, ठीक है, अपना अपडेट दे दिया है, लेकिन रिटेल इन्वेस्टर को अपडेट पास से देने वाला कोई नहीं है। तो ये तो हमने दे दिया, अब टेक्निकल एनालिसिस भी तो चाहिए, चलो वो भी दे देते हैं हम आपको।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो sbi कार्ड का चार्ट पैटर्न मैंने आप लोगों के सामने ओपन किया है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक सपोर्ट बन चुका है स्टॉक का, ये आठ सौ रुपये का, ठीक है। यहाँ पर स्टॉक ने क्या किया, उस आठ सौ रुपये के लेवल से लेके लगभग दोस्तों नौ सौ रुपये के लेवल में काफ़ी समय दिया है। आप अगर देखेंगे स्टॉक आज भी उसी लेवल के आसपास क्लोज हुआ। आप अगर इसको थोड़ा सा मैं जूम करता हूँ तो आप देख सकते हो स्टॉक में इस लेवल पे, जिस लेवल पे क्लोज हुआ है ना, आप देख सकते हो यहाँ से ब्रेकआउट आया हुआ है, यहाँ पर रिजेक्शन लिया, रिजेक्शन लिया, रिजेक्शन लिया, स्टॉक वहाँ से हमेशा नीचे आया है, ठीक है। यहाँ से लेवल लेके नीचे आया, ठीक है। उसके बाद देखेंगे तो यहाँ से भी नीचे आया हुआ और यहाँ पर टाइम देने के बाद स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया, ठीक है। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे यहाँ पर अगर मैं मोमेंटम बताता हूँ स्टॉक का, तो आप देख सकते हो स्टॉक में ऊपरी लेवल से, ऊपरी लेवल से काफ़ी शानदार गिरावट हमें देखने को मिल रही है लगभग बारह सौ रुपये के लेवल के आसपास से। उसके साथ ही ये लेवल पे इन्होंने काफ़ी बार सपोर्ट बनाया लगभग नौ सौ रुपये के लेवल के आसपास। और उसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो स्टॉक में फिर भी गिरावट दोस्तों बढ़ते देखने को मिल रही है। तो मतलब जितने भी इंपॉर्टेंट लेवल है ना दोस्तों, इस स्टॉक ने पूरे ब्रेक किए हुए हैं। अब स्टॉक का एक ही इंपॉर्टेंट लेवल बना हुआ है जो है दोस्तों आठ सौ रुपये का। अगर ये भी ब्रेक होता है तो फिर एक हमें नया बावन वीक का लो देखने को मिल सकता है इस स्टॉक की तरफ से, ठीक है। तो ये टेक्निकल एनालिसिस है। ऊपरी लेवल में दोस्तों इसको तो बारह सौ रुपये का लेवल ब्रेक करना होगा, क्योंकि छोटे-छोटे बोर्ड वेरिएंट है, आप देख सकते हो एक एक करके सबको ब्रेक करना होगा, तभी दोस्तों ये एक अच्छे और एक अच्छे कंफर्टेबल जोन में जा सकता है। अदरवाइज ये जित आठ सौ रुपये के लेवल से लेके बारह सौ रुपये के लेवल में जितनी बार घूमेगा दोस्तों ये प्रेशर में ही घूमेगा। अगर ऊपर जाएगा तो सडनली दूसरे दिन ये नीचे आने की कुव्वत रखेगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों जो ट्रेडर्स रहेंगे वो इसको डेफिनेटली नीचे लेके आ जाएंगे, ठीक है। तो ये है sbi कार्ड के ऊपर हमारा टेक्निकल एनालिसिस, ठीक है। फंडामेंटल एनालिसिस आपको बता दिया, क्या रेटिंग आया है वो बता दिया, आज का प्रदर्शन कैसा रहा वो आप लोगों को बता दिया। तो आपके बहुत सारे डाउट इसके रिलेटेड क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। तो ये वीडियो दोस्तों आपको प-, पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार के बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।